नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ पीआर। रिया सिन्हा आपके साथ है। हमारे साथ हैं गौतम कुमार, विपिन कुमार, प्रबंधक नेफ्रोलॉजी डिपार्टमेंट रुबन अस्पताल और प्रबंधक सर्जरी डिपार्टमेंट रुबन अस्पताल। सबसे पहला सवाल आपसे पूछूंगी कि कोविड आया, कोविड के दौरान जो नॉर्मल पेशेंट्स थे उनको काफ़ी प्रॉब्लम्स हुए। आप चूँकि किडनी डिपार्टमेंट, डायलिसिस वगैरह संभालते हैं, तो उस वक्त आपने कैसे उनको टैकल किया?
डेफिनेटली कोविड में काफ़ी सारी दिक्कतें हो रही थी, लेकिन हमारे हॉस्पिटल में हमारा जो कोविड के लिए सारी व्यवस्थाएं अलग बिल्डिंग में थी और हमने नॉर्मल बिल्डिंग में उसको ये नहीं किया, इसलिए कोविड पेशेंट का सारा व्यवस्था अलग था और नॉर्मल पेशेंट को कोई दिक्कत नहीं हुई। नॉर्मल पेशेंट का हमारा अलग सारा ये था और कोविड पेशेंट का अलग था।
आपसे भी सेम सवाल पूछना चाहूँगी, चूँकि आप सर्जरी डिपार्टमेंट संभालते हैं तो सर्जरीज उस वक्त कैसे कर पा रहे थे आप, क्योंकि कोविड के कारण ऑब्वियसली डॉक्टर्स भी थोड़े घबराए थे क्योंकि सबके लिए ये नया था, तो कैसे हुआ?
बिल्कुल, हम लोग के दो अलग अलग बिल्डिंग है। कोविड का अलग बिल्डिंग था और सेग्रीगेशन के बाद जो कोविड पेशेंट थे उनको कोविड वाले बिल्डिंग में शिफ्ट कर रहे थे। जो नॉर्मल सिनेरियो में जो पेशेंट था उनको ही हम लोग ले रहे थे। जो कोविड प्रोटोकॉल था सारा सिटी चेस्ट एंटीजन सब कराने के बाद ही हम लोग सर्जरी के लिए परफॉर्म करते थे। टोटल पीपीई किट प्रिकॉशन लेने के साथ ही सारा सर्जरी परफॉर्म करते थे। जो भी इमरजेंसी सर्जरी हुआ हम लोगों ने सारा सर्जरी परफॉर्म किया।
क्या केसेस उतने ही से सर्जरीज के भी जितने नॉर्मल डेज में रहते हैं?
नहीं, नॉर्मल डे से तो काफ़ी कम था। पेशेंट लोग काफ़ी डरे हुए थे, मतलब जो नॉर्मल सिनेरियो में तो कोई पेशेंट आ नहीं रहा था। जो इमरजेंसी सर्जरी आ रहे थे वो लोग हम लोग एट ए टाइम परफॉर्म कर रहे थे सारा उन चीज़ों।
चूँकि आप नेफ्रोलॉजी डिपार्टमेंट है, स्पेशलिस्ट हैं उसके, तो किडनी फेल्योर कैसे होता है, क्योंकि बहुत लोग जानना चाहते हैं, बहुत लोगों के इश्यूज हैं, किडनी में प्रॉब्लम्स आने कैसे शुरू होते हैं, क्या लक्षण होते हैं?
जी बिल्कुल, किडनी आज के दौर में जो आज का जीवन शैली हो गया है, जो खान पान जिस तरह का है और जिस तरह का लाइफ स्टाइल हो गया है, तो आज किडनी की बहुत सारी समस्याएं आ रही हैं। किडनी ख़राब होने के जो मेन कारण होते हैं उसमें डायबिटीज़ और ब्लड प्रेशर, ये दो मुख्य कारण होते हैं। जिनको डायबिटीज़ है या ब्लड प्रेशर है उनको इसका ख्याल रखना होगा, उनको डायबिटीज़ को ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रखना होगा। इसके अलावा एक और अभी जो सबसे ज़्यादा कॉमन कारण हो गया है वो है आजकल लोग सेल्फ मेडिकेशन बहुत करते हैं। सारे लोग खुद से दवाइयाँ लेती हैं, कुछ किसी को पेन हुआ, किसी से हो तो नॉर्मल गए दवा दुकान से दवा ले लिए, ये बिल्कुल गड़बड़ बात है। पेन किलर जो है या सेल्फ मेडिकेशन, ये भी किडनी को बहुत ख़राब कर रहा है। तो ये तीन बातें, एक तो कि बीपी को कंट्रोल में रखना है, डायबिटीज़ को कंट्रोल में रखना है और सेल्फ मेडिकेशन से बचना है। इसके अलावा खान पीन और बाकी चीज़ों पर भी डिपेंड करता है, लेकिन मेन यही दो तीन कारण है।
लक्षण क्या क्या होते हैं, पता कैसे चलेगा कि आपके किडनी खराब हो रहे हैं या फिर?
जी बिल्कुल, लक्षण में है जैसे मान लीजिए अगर कोई कॉमन लक्षण मैं आपको पहले बता रहा हूँ, ये से अलग होके जो कि हर लोग देख सकते हैं।
अगर कोई सुबह में उठता है और उसके आँख के नीचे स्वेलिंग आ रहा हो या फेस में स्वेलिंग हो तो ये किडनी ख़राब होने का लक्षण हो सकता है। अगर इस तरह का बार बार हो रहा हो तो उसे ज़रूर अपने किडनी का जांच करवाना चाहिए। दूसरा है कि अगर यूरिन पास करने जा रहा है कोई, तो पैन में अगर यूरिन पास करो और झाग आ जा रहा हो, झाग आ रहा हो तो it means protein आ रहा है यूरिन में, तो वो भी एक लक्षण हो सकता है और उसको डॉक्टर से जाके मिलना चाहिए, उसके लिए कुछ जांच वगैरह करवाना चाहिए। तीसरा एक चीज़ है कि आजकल कॉमन है कि बहुत लोगों को कमर में दर्द होता है, बैकएक होते रहता है, तो ये भी एक किडनी ख़राब होने का लक्षण है। अगर बैकएक हो रहा है और उसका कोई जेन्युइन कारण नहीं मिल रहा है तो उन्हें उस परिस्थिति में भी किडनी का जांच करवा के देखना चाहिए।
सर्जरी के बारे में और भी जानना चाहूँगी। लोग जानना चाहते हैं कि सर्जरीज़ कैसे परफॉर्म होते हैं। बेसिकली पूरा प्रैक्टिकली नहीं बट स्टिल लोगों को डर लगता है सर्जरीज से, तो कैसे आप कुछ ऐसा बोलें कि सर्जरीज़ को लेकर उनके मन में जो थोड़ा है भय वो दूर हो।
देखिए, अब तो एडवांस ऑफ सर्जरी आ गया तो भय की कोई ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी। ड्यूरिंग सर्जरी उनको तो कुछ पता ही नहीं चलता है, तो अंडर एनेस्थीसिया परफॉर्म होता है सारा सर्जरी बिल्कुल भी है। पहले उनकी काउंसलिंग होती है, क्या सर्जरी करने वाले हैं, कैसे परफॉर्म करने वाले हैं, किस मेथड से करने वाले हैं, तो उसमें डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। उनको पता नहीं चल पाता है, जैसे सर्जरी परफॉर्म भी होता है उनको पेनलेस सर्जरी परफॉर्म होता है पूरा, तो उसमें डरने का कोई रीज़न नहीं है। और बस
एक सर्जरी को होने में कितना वक्त लगता है?
डिपेंड अपॉन सर्जरी है, कौन सा सर्जरी होना है। अगर अपेंडिक्स होना है तो वन आवर में होगा, गॉल ब्लैडर का होना है तो वन आवर में होगा, कार्डियक सर्जरी है तो फोर टू फाइव आवर्स लगते हैं। डिपेंड अपॉन सर्जरी है, कौन सा सर्जरी है उसके अकॉर्डिंग ही टाइम डिसाइड होता है।
अगर हम कोविड की बात करते हैं तो थर्ड वेव को लेकर कोई आप सजेशन देना चाहें, क्योंकि अभी भी सिचुएशन बहुत नॉर्मल नहीं हुआ है, वो भले ही केसेस कम आ रहे हों क्योंकि जांच भी उतनी प्रॉपरली नहीं हो पा रही है, तो थर्ड वेव को लेकर भी आ रही है बातें, तो इसको लेकर क्या सजेशन?
जैसे देखिए, हम हम लोग भूल चुके हैं जैसे कोविड भी था अभी फ़िलहाल, जैसे सड़क पे देखिए जहाँ पे जाइए विदाउट मास्क सब लोग घूम रहे हैं, तो उस प्रोटोकॉल को फिर दोबारा से फॉलो करना पड़ेगा हम लोग को, जो हैंड हाइजीन करना है, फिर मास्क पहनना है, वो अभी लोग भूल चुके हैं। मतलब सनेरियो में देखिएगा तो लगेगा नहीं कोविड है भी नहीं, लेकिन अभी मतलब आउट ऑफ इंडिया आ चुका है, थर्ड वेव आ चुका है। मुझे लगता है अक्टूबर तक हम लोग भी उससे ग्रसित हो जाएंगे। तो उस चीज़ को हम लोग प्रोटोकॉल फॉलो करना है, जो फॉलो करते आते। सेकेंड वेव में हमने देखा बेड का कितना क्राइसिस था, हॉस्पिटल में बेड नहीं मिल रहे थे, पेशेंट उसके कारण मतलब जान चले जा रही थी। तो उस सिनेरियो फिर दोबारा से नहीं है, इस वजह से हम लोग को फुल प्रिकॉशन लेना है, हैंड हाइजीन करना है, मा, मास्क पहनना है।
सर, डायलिसिस के बारे में थोड़ी और जानकारियाँ जानना चाहूँगी। डायलिसिस होता क्या है, कैसे परफॉर्म किया जाता है, सारे डिटेल्स।
देखिए, डायलिसिस जैसे हाँ, सब सारे लोगों के पास किडनी होती है, दो किडनी होती है। किडनी का मतलब कॉमन लोगों के लिए मैं ये बता रहा हूँ ताकि सब लोग समझ के, किडनी का काम होता है जो शरीर में वेस्टेज होते हैं उनको बाहर निकालना और इलेक्ट्रोलाइट वगैरह भी बैलेंस करते हैं। तो जिनकी दोनों किडनियाँ ख़राब हो जाती हैं, डायलिसिस उन्हीं की होती है।
और डायलिसिस में होता क्या है कि जो किडनी काम करता है उसी काम को मशीन के द्वारा, आर्टिफिशियल किडनी के द्वारा किया जाता है। अब इसमें दो तीन तरह का डायलिसिस होता है, किसको जो जो जिस तरह का होता है। तो डायलिसिस वही किडनी का जो काम है उसको हम लोग आर्टिफिशियल किडनी से मशीन के द्वारा करते हैं, उसी को डायलिसिस बोलते हैं।
तो एक और सवाल बहुत लोगों के मन में होता है कि कितने परसेंटेज किडनी खराब होने के बाद कुछ नहीं किया जा सकता है?
देखिए, परसेंटेज किडनी ख़राब होने का ऐसा कुछ नहीं है। किडनी मोर देन 95% ख़राब होता है तभी पेशेंट्स डायलिसिस पे जाते हैं, और डायलिसिस से किडनी ठीक नहीं होता है। ये नहीं होना है कि डायलिसिस हो रहा है, सर्वाइवल के लिए किडनी ठीक मतलब उसका प्रॉपर इलाज जो है वो किडनी चेंज करवाना ही होता है।
बस एक सर्वाइवल के लिए।
जब तक गुर्दा प्रत्यारोपण नहीं करवाएंगे तब तक डायलिसिस उसका सॉल्यूशन है।
किडनी कैसे चेंज हो सकता है? सामने वाले से क्या मिलाना पड़ेगा मुझे?
देखिए, किडनी चेंज करने के लिए तो उसमें बहुत सारी प्रक्रिया है। सबसे पहले तो आपको डोनर होना चाहिए, और जो गवर्नमेंट का प्रोटोकॉल है कि डोनर आपके फैमिली मेम्बर का ब्लड रिलेशन वाला ही होना चाहिए। अगर ब्लड रिलेशन का डोनर मिलता है तो उसमें बहुत सारी कुछ तो पहले जो जेन्युइन टेस्ट होता है कि जो डोनर है उसका जांच करते हैं कि उसका किडनी ठीक है कि नहीं है, उसको और कोई बीमारी है कि नहीं। प्राइमरी टेस्ट में अगर वो सब ठीक आता है तो बहुत सारी जांचें होती हैं, एच एल ए टाइपिंग करवाना होता है, मैचिंग करवाना होता है, और उसके बाद अगर सारा चीज़ मिलता है तो किडनी ट्रांसप्लांटेशन होता है।
एक थोड़ा सा मैं अलग हटके सवाल पूछना चाहूँगी, कितने लोग आपके पास ऐसे केसेस लेकर आए हैं जो अपने पेरेंट्स के लिए या फिर कोई परिवार वाला आया हो कि नहीं मैं किडनी देना चाहता हूँ?
आ, हम लोग लगता है कि करीब पिछले साल भी दो दो ट्रांसप्लांट करवाए थे। उसमें एक बच्चे की मदर ने किडनी दिया था और एक वाइफ ने अपने हस्बैंड को किडनी दिया था। तो ऐसा होता है, किडनी ट्रांसप्लांटेशन बिल्कुल होता है।
ऐसा होता है तो पटना में होता है इतना है?
हाँ, बिल्कुल होता है। हम लोग भी ट्रांसप्लांट करते रहे, हाँ, हम लोग भी बहुत सारे ट्रांसप्लांट किए हैं। आगे भी हमारे कुछ केसेस फॉलोअप में हैं। और किडनी डोनेट करने से ऐसा नहीं है, जिसका जो किडनी देता है उसको कुछ ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है, क्योंकि उनका सारा वर्कअप करके किया जाता है।
देखा जाता है कि सब कुछ वो एक पे रह पाएंगे।
हाँ, कि इनको कोई दिक्कत नहीं। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
सर, एक आपसे एक सवाल पूछना चाहूँगी, जब आप सर्जरीज कर रहे होते हैं और उस वक्त आपको बहुत सारे केसेस ऐसे भी लगते होंगे कि ये शायद नहीं हो पाएगा, मींस प्रोबेबिलिटी बहुत कम होती है, तो आप लोग को मतलब उसको कैसे आपको फील करते हैं, प्लस सामने वाले को ये भरोसा दिलाना कि नहीं हो सकता है कि नहीं हो पाए, तो वो ट्रस्ट एंड ऑल सब कैसे?
देखिए, ऐसा नहीं होता ऐसा ऑपरेशन टेबल पे ले जाके सोचे से ये नहीं हो पाएगा, ठीक है ना। वो तो पहला ही प्लान करके हम लोग चलते हैं, इसको करना है, इस चीज़ को परफॉर्म करना है। डिफ़िकल्टी आती है तो उसमें ऑप्शन रहता है, ऐसा मैं लैब से नहीं हो पाएगा तो ओपन करेंगे उस चीज़ को, तो सारी चीज़ का ऑप्शन है, ऐसा नहीं सही नहीं हो पाएगा।
क्या आप सामने वाले को यानी कि उसके पेरेंट को या फिर फैमिली मेम्बर्स को इन्फॉर्म करते हैं कि कितनी प्रोबेबिलिटी है, क्या चीज़ें हैं, डिटेल्स?
हाँ जी, हाँ जी, पहले ही प्री सर्जरी ही सारा काउंसलिंग हुआ रहता है, बिल्कुल भी है। और पेशेंट अकॉर्डिंग टू पेशेंट हम लोग डिसाइड करते हैं इसमें संभावना है ऐसे ओपन करने की ज़रूरत पड़ेगी, लेप्रोस्कोपी नहीं हो पाएगा, तो ये सारी चीज़ें हैं। और बाद में भी अगर सिनेरियो चेंज होता है इन बिटवीन सर्जरी तो अटेंडेंट को इन्फॉर्म करते हैं, उसे कंसर्न साइन कराते हैं प्रॉपर, उसके बाद ही हम लोग परफॉर्म करते हैं सर्जरी।
कितने सक्सेसफुल सर्जरीज आप कर चुके हैं?
नॉर्मली देखिए सक्सेसफुल सर्जरी तो सारे जैसे ऑपरेटिव हो गए तो सक्सेसफुल ही है, बिल्कुल भी है। पोस्ट ऑपरेटिव बहुत सारे मतलब नॉर्मल सनेरियो में सब ठीक ही है, ऐसा नहीं बोल सकते सक्सेसफुल कितने कर चुके हैं, इसका कोई <laughs> आंसर नहीं है, आंसर नहीं है, बिल्कुल भी है।
तो एक कॉमन सवाल पूछना चाहूँगी कि हेल्दी रहने के लिए हमें क्या करना चाहिए?
हेल्दी रहने के लिए देखिए अब सब है अर्ली मॉर्निंग मतलब मॉर्निंग वॉक जो करना चाहिए और रूटीन वॉक में जो करता है, लेट नाइट नहीं स्लीप मतलब लेट नाइट नहीं जगना चाहिए, अर्ली मॉर्निंग उठना चाहिए। रूटीन अपना हेल्दी लाइफ स्टाइल मेंटेन करिएगा तो आप किडनी डिजीज से भी बचिएगा और बाकी बीमारियों से भी बचिएगा, बिल्कुल भी।
कितना टफ रहा आपके लिए ये कोविड काल?
कोविड काल तो काफ़ी टफ रहा, हम मेरे लिए नहीं सबके लिए टफ रहा बिल्कुल भी, हम लोग के लिए तो ज़्यादा टफ रहा।
डॉक्टर्स के लिए, क्योंकि आप लोग फ्रंट लाइन वर्कर्स रहे हैं।
हम लोग के लिए काफ़ी टफ रहा क्योंकि जा, ये जानते हुए से अगला पेशेंट कोविड है, उसके बावजूद भी उनके सामने जाना, उस चीज़ को परफॉर्म करना, डर तो लगता ही था, लेकिन ये ऐसे हम लोगों ने वैक्सीनेशन लिया होता तो एक तो था ट्रस्ट हाँ वैक्सीनेशन का फ़ायदा है और उससे हम लोग को बहुत फ़ायदा हुआ वैक्सीनेशन की वजह से। हम लोग ने जनवरी में ही सेकेंड डोज ले लिया था ऑलमोस्ट, जनवरी में फर्स्ट फर्स्ट फरवरी में फ्रंट लाइन वर्कर्स के लिए आया था, तो उसका फ़ायदा हुआ से हम लोग ने सेकेंड वेव अच्छे से परफॉर्म किया उसकी वजह से ही।
क्योंकि पहले फ्रंट लाइन वर्कर्स के लिए आए। सर सेम क्वेश्चन, कितना टफ रहा आपके लिए पूरा कोविड?
देखिए कोविड टफ रहा ऐसा नहीं बोल सकते हैं, क्योंकि हम लोगों का जो प्रोफेशन है उसमें हम लोगों को चैलेंजेज आते हैं, अंडरस्टूड होता है, लेकिन फिर भी मरीज के मरीज के जो मरीज जिस तरह के आते थे, जितना पेशेंट को ये होता था, कैजुअलिटीज होती थी, तो काफ़ी ये रहा।
अंडरस्टूड होता है।
हम लोगों ने उसमें पूरा कोशिश किया, अपना पूरा एफर्ट दिया कि जितने मरीज को हम लोग बाहर अच्छे से उसको ये कर सकें, और हुआ भी, हमारा रिजल्ट बहुत अच्छा है कोविड में।
तो एक और सवाल, क्या इमोशंस आपके प्रोफेशन पर कभी भारी नहीं पड़ता?
देखिए इमोशंस तो हर लोगों का होता है, लेकिन प्रोफेशन पे भारी हम लोग होने नहीं देते हैं उसको।
क्योंकि डॉक्टर्स आए दिन बहुत कुछ देखते हैं, तो क्या वो सीन कैसा लगता है फिर? अ, ये सब कुछ इतना आसान तो नहीं होता होगा।
देखिए एक एक जेन्युइन कॉन्सेप्ट होता है, जैसे बहुत लोगों को लगता है हम लोग ये हॉस्पिटल में अगर किसी पेशेंट का काउंसलिंग करते हैं और ये करते हैं तो बहुत सारे पेशेंट्स आते हैं, उनका कहना होता है कि भाई हम इतना इमोशनल हैं, डॉक्टर तो अजीब तरह से बात कर रहे हैं एकदम सारा चीज़, लेकिन हम लोग की मजबूरी है, हम लोग स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं होंगे तो चीज़ें नहीं हो पाएंगी। अगर डॉक्टर इमोशन रख के ऑपरेशन करने जाएगा तो ऑपरेशन, जैसे आप ये सोच सकते हो कि अगर कोई अपने बच्चे का ऑपरेशन कोई डॉक्टर करने जाएगा तो कैसे ऑपरेशन करेगा। तो इमोशन सही है, लेकिन प्रोफेशन में इमोशन को हावी नहीं होने देना चाहिए।
तो क्या अगर आप अ, मतलब ऐसे किसी रिलेटिव का क- नहीं कर सकते हैं कोई भी अ, मतलब ऐसे ट्रीटमेंट?
नहीं देखिए कर सकते हैं, ज़रूर कर सकते हैं, करते भी हैं, लेकिन जनरली जो हाई रिस्क होता है उसमें जैसे हमारे कुछ डॉक्टर हैं उनके अपने फैमिली में अगर उनको किसी का ये होता है तो वो कोशिश करते हैं कि दूसरा और इमोशन को हावी नहीं होना है प्रोफेशन में, ये थोड़ा सा बहुत टफ होता है।
Thank you so much sir आप दोनों का हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही, कल फिर एक नई इंटरव्यू के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।